हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल ट्रैक टू TARGET में। आज हम लोग बिहार एसएससी सीजीएल या ये कह सकते हैं BPSC, UPSC, UPPCS के एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पंचायती राज, पंचायती राज सिस्टम पे बात करेंगे। इसके इंपॉर्टेंट जो भी प्रावधान हैं उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा bihar Panchayati Raj act 2006 में जो पास हुआ था उस एक्ट के क्या-क्या इंपॉर्टेंट प्रावधान हैं जिनको लेके बिहार एसएससी सीजीएल ने 2014 में डायरेक्टली क्वेश्चन इसी एक्ट से पूछे हैं, इसी एक्ट के इंपॉर्टेंट प्रावधानों को ही उठा के सीधा क्वेश्चन पूछा है। तो इस एक्ट को हम लोग अच्छे से देखेंगे। इसके अलावा संविधान में पंचायती राज का क्या योगदान है, कौन से आर्टिकल से इसका सीधा रिलेशन है, उसको हम लोग देखेंगे। तो एक तरह से इस वीडियो में हम थ्योरी से लेके जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स को, उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। इसलिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के समाप्ति के बाद आपको पंचायती राज सिस्टम पूरा क्लियर हो जाएगा और कोई भी एग्जाम में आप कहीं से भी इसके क्वेश्चंस को बना पाएंगे। चलिए सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन संविधान से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यहीं से पंचायत को एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन दिया गया और जिसके कारण सभी राज्यों ने धीरे-धीरे करके उसे लागू किया। बिहार में पंचायती राज सिस्टम 2006 से लागू हुआ है। आप सभी को पता होना चाहिए, ये भी आपको ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। अगर हम पंचायत की बात करें तो सबसे पहले हमें आर्टिकल 40 जो कि आपको डीपीएसपी में है उसको ध्यान देना होगा। उसमें यह लिखा हुआ है कि state shall organise village panchayat as unit of local self government. एक तरह से पंचायतों को स्वायत्तता देने के लिए डीपीएसपी में सबसे पहले बार इसका उल्लेख किया गया और डीपीएसपी में भी आर्टिकल 40 में सबसे पहली बार इसका उल्लेख किया गया। उसके बाद जब समय आगे बढ़ता गया तो डिफरेंट कमिटीज़ भी इसके रिगार्डिंग बनी। अब कमिटीज़ में सबसे इंपॉर्टेंट कमिटी अगर हमें याद है या हम सब जानते होंगे वो होगी बलवंत राय मेहता कमिटी। बलवंत राय मेहता, आप सभी इसको नोट भी करते जाइए क्योंकि बहुत सी चीज़ें मैं बताऊंगा, सीधा मैं आर्टिकल भी आपको बताऊंगा, इसलिए आपको कुछ कुछ चीज़ें नोट करनी होगी क्योंकि एक बहुत लंबा वीडियो चलने वाला है, लेकिन मैं इसको फिर भी शॉर्ट रखने का प्रयास करूंगा। बलवंत राय मेहता कमेटी पर बात करेंगे। बलवंत राय मेहता कमेटी कब अपॉइंट की गई? ये अपॉइंट की गई जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में। क्यों? इसका ये काम था कि to examine the working of community development programme, community development programme के वर्किंग को एग्जामिन करना था और इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट की आपको नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में।
नवंबर उन्नीस को आपको 1957 को इसने अपनी रिपोर्ट सबमिट किया और उस रिपोर्ट में रेकमेंड किया establishment of democratic decentralisation which ultimately known as Panchayati Raj. आपको बहुत बार पूछा जा सकता है कि कौन सी कमेटी का रिकमेंडेशन है डिसेंट्रलाइजेशन के लिए, तो डिसेंट्रलाइजेशन के लिए अगर पूछा जाएगा तो आप हमेशा याद रखोगे कि ये बलवंत राय मेहता कमेटी के द्वारा ही ऐसा कहा गया, डिसेंट्रलाइजेशन करना चाहिए सिस्टम का, और यही डिसेंट्रलाइजेशन आगे चल के पंचायती राज सिस्टम कहलाया या पंचायती राज व्यवस्था कहलाया। ठीक है, इसमें क्या-क्या काम सबसे पहले किए गए, इसमें यह कहा गया कि थ्री टायर सिस्टम आपको बनाना होगा। थ्री टायर सिस्टम में सबसे पहला होगा, सबसे नीचे या बेसिक जो होगा वो होगा ग्राम पंचायत। अब ग्राम पंचायत कहाँ पे होगा आपको पता ही है, विलेज में होगा, गांव में होगा। उसके बाद उसके ऊपर रहेगा पंचायत समिति, ये कहाँ पर रहेगा, ये उससे ऊपर ब्लॉक स्तर पर रहेगा। और तीसरा जिला परिषद जो कि आपको रहेगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। ठीक है, तो पंचायती राज व्यवस्था का स्टार्टिंग एक तरह से इस कमेटी को कहा जा सकता है, यहीं से एक स्टार्ट हुआ पंचायती राज व्यवस्था का। लेकिन इससे पहले आर्टिकल 40 में भी जैसा कि मैंने बताया डीपीएसपी में इसके बारे में बताया गया है, ठीक है, वो भी आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट कमेटी आगे चल के आई जिनका नाम था अशोक मेहता कमेटी। अशोक मेहता कमेटी ये दिसंबर 1977 में ये कमेटी बनी और इसने भी अपनी रिकमेंडेशन दी, लेकिन इसने टू टायर सिस्टम के रिकमेंडेशन दी, इसने थ्री टायर सिस्टम की रिकमेंडेशन नहीं दी, टू टायर सिस्टम की रिकमेंडेशन दी। किसने दी टू टायर? अशोक मेहता। इसके अलावा जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो एक और कमेटी का नाम हमें पता होना चाहिए, वो होगा आपको हनुमंत राव कमेटी, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल प्लानिंग पर एक कमेटी थी, हनुमंत राव कमेटी। ये भी आप लिख लीजिएगा जरूर, थर्ड नंबर की कमेटी होगी ये, हनुमंत राव कमेटी। ठीक है, ये कमेटी किस पे थी? ये कमेटी थी ऑन डिस्ट्रिक्ट लेवल प्लानिंग, जो 1984 में बनी। ठीक है, इसके बाद एक और कमेटी आई जी वी के राव कमेटी, जिसने administrative aspect of rural development पर एक अपनी रिपोर्ट सौंपी और उस कमेटी का जो निर्माण हुआ था वो 1985 में हुआ था। तो फोर्थ नंबर की कमेटी और आप लिख लीजिए जी वी के राव कमेटी, जो कि बनी थी 1985 में, किसके पर? Administrative aspect of rural development पर इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी। और एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी जिसने ये रेकमेंड किया कि पंचायतों को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिले, उन्हें संवैधानिक दर्जा मिले, उस कमेटी का क्या नाम है? एल एम सिंघवी कमेटी। ध्यान में रखिएगा, ये बहुत बार ऑब्जेक्टिव में पूछा जा चुका या पूछा आगे जाएगा भी। एल एम सिंघवी कमेटी जो कि 1986 में बनी और जिसने रेकमेंड किया कि पंचायतों को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया जाए, और शायद आज पंचायतों का कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस तो मिला है, तो कहीं ना कहीं इस कमेटी का रिकमेंडेशन भी उसमें एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। ठीक है, ये सब तो हुई एक बेसिक बातें जहां से पंचायती राज सिस्टम धीरे-धीरे स्टार्ट हुआ। और फाइनली आपको 24 अप्रैल 1993 को ये पंचायती राज सिस्टम लागू हुआ by seventy third constitutional amendment 1992, seventy fourth constitutional amendment 1992, जिसमें सेवेंटी थर्ड में पंचायती राज के बारे में, सेवेंटी फोर्थ में म्युनिसिपैलिटीज़ के बारे में थे। सेवेंटी थर्ड में कितने सब्जेक्ट हैं ये भी पूछा जाता है। पंचायती राज सिस्टम जो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से पास किया गया उसमें सब्जेक्ट्स थे 29 और सेवेंटी फोर्थ में 18 सब्जेक्ट्स हैं। इसको आपको ध्यान में रखना होगा। 24 अप्रैल को इसीलिए आपको नेशनल पंचायती राज डे मनाया जाता है। नेशनल पंचायती राज डे कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल को। क्यों मनाया जाता है कि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को ही यह लागू किया गया। और यह एक्ट कब पास किया गया? पास किया गया आपको उन्नीस सौ बिरानवे में as seventy third constitutional amendment और सेवेंटी फोर्थ दोनों एक साथ पास हुए। सेवेंटी थर्ड में आपको पंचायत के बारे में दिया गया है, जो आगे चल के शेड्यूल 11 में भी इसके पूरे लिस्ट दिए गए हैं। आर्टिकल 243 जी, 243 जी के हिसाब से जो जो आपको सब्जेक्ट्स हैं, 29 सब्जेक्ट्स हैं, उसकी लिस्ट 11 शेड्यूल में है। और सेवेंटी फोर्थ में म्युनिसिपैलिटीज़ के जो नाइन एटीन सब्जेक्ट्स हैं उसकी लिस्ट आपको ट्वेल्थ शेड्यूल में मिल जाएगी। तो जैसा कि आपको पता चल रहा है कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये सभी रहे हैं पंचायतों को एक फाइनल कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस प्रदान करने में इन सभी चीज़ों का योगदान रहा है। तो अब हम लोग बारी-बारी से कुछ-कुछ आर्टिकल्स में कुछ-कुछ इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल हैं जो डायरेक्टली क्वेश्चंस के रूप में पूछे जाते हैं उसको हम लोग देख लेंगे, और उसको मैंने ऑलरेडी अंडरलाइन भी कर लिया सो that कि आपको कम से कम समय में आपको इसको पूरा कराया जा सके। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पंचायत जो पार्ट 9 में आपको है, और म्युनिसिपैलिटी किस में पड़ेगा? पार्ट नाइन ए में पड़ेगा आपको, ये आपको ध्यान में रखना होगा। ये आपको दिख भी जाएगा जब मैं नीचे स्क्रॉल करूंगा तो। तो पार्ट 9 में है और ये सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है।
इसमें जो है 243 में आपको डिफिनेशंस दिए गए हैं। डिफिनेशंस क्या क्या के डिस्ट्रिक्ट के क्या डिफिनेशन होगा, ग्राम सभा क्या डिफिनेशन होगा, इंटरमीडिएट लेवल जो ब्लॉक लेवल हम लोग कह सकते हैं, पंचायत का क्या मीनिंग है, ये सब आपको देखना होगा, ठीक है। इसमें इसमें पूरी कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है और इसमें आपको डिस्क्राइब किया गया है हर एक डिफिनेशन को, ठीक है। तो आपको जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होंगी और जो डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं उस पर ही हम बात करेंगे, इसके अलावा ज़्यादा हम लोग इसको लेंदी नहीं खींचेंगे, ठीक है। सबसे पहले आपको आर्टिकल 243 बी को ध्यान में रखना होगा, जिसके द्वारा पंचायतों का निर्माण होता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत। और 243 ए आपको ग्राम सभा के बारे में। ग्राम सभा क्या है? ग्राम सभा एक से कह सकते हैं कि एक तरह से जो भी 18 प्लस जो मेंबर होंगे उस लोकेलिटी के, जो एलिजिबल हैं वोटिंग के लिए, वो सभी ग्राम सभा के सदस्य होंगे, ठीक है। ये भी आपको ध्यान में रखना है। और ग्राम सभा का अपना एक्सक्लूसिव पावर होता है जो स्टेट बाय स्टेट थोड़ा वेरी हो सकता है, क्योंकि स्टेट लिस्ट में आता है ये सभी चीज़। आपको ये बार बार मैं कह रहा हूँ, स्टेट इस पर कानून बनाती है, इस पर सेंटर का कोई योगदान नहीं है, इसमें आपको स्टेट का ही कानून चलता है और स्टेट अपने अपने लेवल पर पंचायतों में नियम कानून में अमेंडमेंट्स करके उसमें जोड़ तोड़ करते रहती है, ठीक है। तो कि जैसा कि आपको 243 ए ग्राम सभा के बारे में, 243 बी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पंचायत के बारे में, ठीक है। हम लोग ज़्यादा इसमें लंबा नहीं जाएंगे। और यहाँ पर 243 डी जो है ये आपको रिजर्वेशन के बारे में, रिजर्वेशन किसमें, पंचायत में। तो पंचायत में रिजर्वेशन को लेके बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि one third, at least one third आपको रिजर्वेशन जो है महिलाओं को देना होगा, लेकिन उससे अधिक भी आप दे सकते हो। जैसे बिहार समेत ऐसे 20 राज्य हैं जिन्होंने पंचायतों में 50% रिजर्वेशन कर दिया है। 50%, 33% तो कम से कम करना था अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन उन्होंने 33 से भी आगे बढ़ के 50% कर दिया, क्योंकि एटलीस्ट था, एट मोस्ट नहीं था, तो उन्होंने 50% तक उसको बढ़ा दिया है। और ऐसा करने वाला सिर्फ बिहार ही नहीं, इसके अलावा बिहार के अलावा ऐसे 20 राज्य हैं जिन्होंने ऐसा किया है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। इसलिए मैंने यहाँ पर पहले से अंडरलाइन करके रखा है, 1/3 है, इसमें 33% है, होना चाहिए, लेकिन कुछ कुछ राज्यों ने बढ़ा दिया। अब धीरे धीरे सभी बढ़ा, लेकिन 20 राज्य ऐसे हैं जिन्होंने 50% तक इसको पहुंचा दिया है, ठीक है। आर्टिकल 243 बहुत इंपॉर्टेंट, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आपको बहुत से एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ड्यूरेशन ऑफ पंचायत को लेके हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है कि कब से ड्यूरेशन ऑफ पंचायत काउंट होता है। तो इसके लिए एक सिंपल चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, जब भी इलेक्शन होगा उसके बाद जब पहली मीटिंग होगी पंचायत की, वहां से उस मीटिंग से अगले 5 साल तक जो रहेगा वह पंचायत का अपना टेन्योर रहेगा, अपना कार्यकाल रहेगा, अपना ड्यूरेशन रहेगा। मान लीजिए 1 फरवरी 2011 को पहली मीटिंग हो रही है पंचायत की, तो 1 फरवरी 2016 यही इसका कार्यकाल रहेगा पाँच साल का, ठीक है। और एक दो चीज़ें, अगर किसी भी कारण से बीच में पंचायत डिसॉल्व होती है और नई पंचायत कॉन्स्टिट्यूट होती है, तो इसका यह मतलब नहीं कि वो वहाँ से पाँच साल काउंट करेंगे, बल्कि रिमाइंडर पीरियड के लिए ही वो काम करेंगे। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं और क्लियरली बता दे रहा हूँ। मान लीजिए पंचायत किसी कारण से डिसॉल्व हो गई और नए पंचायत का निर्माण हुआ 20 फरवरी 2013 को मानिए, तो 20 फरवरी 2013 से ये 1 फरवरी 2016 तक ही अपना कार्यकाल पूरा करेगी। ऐसा नहीं कि नया उसको फिर से पाँच साल का मिल जाएगा और 20 फरवरी 2018 तक वो काम करने लग जाएगा, ऐसा नहीं होगा। जो भी रिमाइंडर पीरियड, जो भी बची हुई पीरियड रहेगी उसी पीरियड में उसे काम करना होगा। और इससे डायरेक्ट Question ही है, यही लाइन से Question है कि, कि अगर किसी पंचायत को डिसॉल्व कर दिया जाएगा तो पंचायत जो रिकॉन्स्टिट्यूट होगी तो उसका पीरियड क्या होगा, तो उसका पीरियड होगा जो भी रिमाइंडर पीरियड रहेंगे वही उसका पीरियड होगा। दूसरी बात, अगर किसी भी कारण से पंचायत डिसॉल्व हो गई और उसका जो कार्यकाल था उसमें अगर छः महीने से कम का ही समय बचा था, तब नई पंचायत कॉन्स्टिट्यूट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, उसको नो यूज़ है, ठीक है। हाँ, छः महीने से अधिक है तो आप ज़रूर कर सकते हो, लेकिन वो पीरियड जैसा कि मैंने कहा उसी पीरियड के लिए होगा। मान लीजिए एक फरवरी 2016 को इस पंचायत का टेन्योर पूरा होना है और एक जनवरी 2016 को पंचायत डिसॉल्व हो गई, तो इसका तो यहाँ पे इलेक्शन का कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पंचायत को फिर से कॉन्स्टिट्यूट करने का कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि अब तो एक महीने का ही समय बच रहा है, क्योंकि वहाँ फिर से नया इलेक्शन होगा, फिर से कैंडिडेट बदलेंगे, इसलिए यहाँ पे ज़रूरत नहीं है पंचायत को कॉन्स्टिट्यूट करने की, यहाँ कोई ज़रूरत नहीं। छः महीने से अधिक रहेगा तो फिर से हम कॉन्स्टिट्यूट करेंगे और उस छः महीने के टर्म को कंप्लीट करने के बाद फिर से हम लोग इलेक्शन में जाएंगे और सरकार अलग से उसको गैजेट नोटिफिकेशन निकाल के अपना इलेक्शन करवाएगी, ठीक है। ये एक दो पॉइंट आप ध्यान में रखना, इससे डायरेक्ट Question बहुत बार पूछे गए हैं। डिस्क्वालिफिकेशन पर हम लोग आते हैं। चलिए डिस्क्वालिफिकेशन पर बात करते हैं। आर्टिकल 243 एफ में डिस्क्वालिफिकेशन में एक ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है। क्या है कि पंचायत इलेक्शन लड़ने के लिए आपको मिनिमम एज 21 ही चाहिए होती है, यहाँ पर 25 इयर्स की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। इसलिए यहाँ पे एक लाइन भी लिखी हुई है, अगर आप देखिएगा कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली लिखा हुआ है कि किसी को इस कारण से डिस्क्वालीफाइड नहीं कर दिया जाएगा कि उसकी उम्र 25 से नीचे है, लेकिन 21 होनी चाहिए।
ठीक है, इसका यही मतलब है कि minimum age to contest panchayat election is 21 years. ठीक है, 25 नहीं है जो जनरली एमपी एमएलए के केसेस में होती है, ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए आर्टिकल 243 जी में power, authority and responsibility of panchayat के बारे में बताया गया है। ठीक है, अब जो एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो है आपको आर्टिकल 243 के, जिससे भी डायरेक्ट आपको Question बहुत बार पूछा गया कि इलेक्शन टू द पंचायत कौन से आर्टिकल में है, तो वो है आपको आर्टिकल 243 के में, जिसमें स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो है स्टेट इलेक्शन कमीशन की मदद से पंचायत का इलेक्शन कराते हैं। और स्टेट इलेक्शन कमीशन की नियुक्ति कौन करता है, वो आपको गवर्नर करते हैं। ठीक है, और स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को अगर किसी भी कारण से हटाया जा रहा है तो उसी ग्राउंड पर हटाया जाएगा जिस ग्राउंड पर हाई कोर्ट के जजेस को हटाया जाता है। ठीक है, और इसके अलावा एक बार आपने इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट कर दिया, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को, तो कोई भी नियम नया नहीं आप चेंज कर दोगे, कोई भी टेन्योर उनका घटा बढ़ा भी नहीं सकोगे कि 3 साल के बदले एक साल में उनको रिटायर कर दे, नहीं। अपॉइंटमेंट के टाइम पे जो भी कंडीशन रहेगी वही कंडीशन वो कैरी करेंगे जब तक वो रिटायर ना हो जाए या जब तक उनकी अवधि समाप्त ना हो जाए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ इसमें ज़्यादा है ना, दो तीन इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल पंचायती राज के लिए थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, उसको आपको एक बार अच्छे से देख लेना। अब हम लोग चलेंगे बिहार के पंचायती राज एक्ट पे 2006 के, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और बिहार एस एस सी में जितने Question आए हैं 100% उसी से आए हैं। वो क्वेश्चंस भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, दिखाऊंगा, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। Thank you. चलिए हम सभी आ गए हैं अब bihar Panchayati Raj act पे। पूरा किस्सा बलवंत राय मेहता कमेटी से होते हुए, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1992 से होते हुए अब 2006 में बिहार ने जो पंचायती राज एक्ट लागू किया on the basis of the constitutional amendment seventy third and seventy fourth, उसको हम लोग देखेंगे और डायरेक्टली इससे क्वेश्चंस हैं और क्या क्या है। बहुत चीज सिमिलैरिटीज होंगी, लाइक क्या सिमिलैरिटी होंगी आपको, जो पंचायत इलेक्शन में जो एज है, मिनिमम एज है 21, वो सेम है, ऐसा नहीं है कि वो अलग है। इसके अलावा ड्यूरेशन पे जो मैंने बात की थी वो ड्यूरेशन यहाँ पे भी सेम ही रखा गया है, लेकिन बहुत सी चीज़ें नई हैं और बहुत सी चीज़ें स्टेट अपने हिसाब से डिसाइड करता है, पॉपुलेशन बेसिस पे डिसाइड करता है, तो वो देखनी होंगी और वो इम्पॉर्टेंट है क्वेश्चंस के दृष्टिकोण से। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पंचायती राज एक्ट, ठीक है, जैसा कि इसमें डिफिनेशन आपको पता ही होंगे, आप इसको पढ़ लीजिएगा, डिफिनेशन इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं कह सकता, लेकिन हाँ एक, एक झलक ले लीजिएगा। जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने पहले से अंडरलाइन करके रखी हैं, आपको वो ज़रूर देखना है। अगर आपके पास ज़्यादा समय है तो आप अच्छे से एक्ट डाउनलोड करके पढ़िए। जैसा कि मैंने आर्टिकल 243 के को डिस्कस किया, ये किसके बारे में है? पंचायत इलेक्शन का। आर्टिकल 243 जेड ए, ये तो मैंने नहीं डिस्कस किया, लेकिन ये इलेक्शन ऑफ म्यूनसिपैलिटीज़ के बारे में है, क्योंकि हम लोग प्योरली पंचायत पर फोकस कर रहे हैं, इसलिए हम लोग पंचायत को पहले देख रहे हैं, ठीक है। म्यूनसिपैलिटीज़ भी इसी के साथ में है, उसमें भी कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है, लेकिन हाँ आर्टिकल तो अलग ही होंगे दोनों के, ठीक है। अब आगे हम लोग बढ़ रहे हैं। ग्राम कचहरी, ये आपको एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इस आर्टिकल में, और जिससे क्वेश्चन पूछे गए हैं बिहार एसएससी सीजीएल में, ठीक है। चलिए मेन स्टार्ट चैप्टर 2 ग्राम सभा से, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसा कि मैंने ग्राम सभा के बारे में कहा भी था कि ग्राम सभा जो है वो जो भी रजिस्टर्ड वोटर रहेंगे उस गांव के, वो सभी ग्राम सभा के मेंबर हैं, ठीक है। वो सभी ग्राम सभा में ही हैं, ठीक है। उसके लिए अलग से कुछ नहीं है, वो एक तरह से परमानेंट बॉडी है। परमानेंट बॉडी क्यों? क्योंकि जो भी रजिस्टर्ड वोटर रहेंगे वो एक तरह से ग्राम सभा के मेंबर है, ठीक है। अब आपको नोट डाउन ये करना है कि ग्राम सभा की मीटिंग कब से कब तक होनी चाहिए। तो टाइम टू टाइम तो होनी चाहिए, लेकिन 3 महीने के अंदर हो जानी चाहिए, not more than 3 months. Between 2 meetings के बीच का जो टाइम गैप होगा वो 3 महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये आप ऑब्जेक्टिव के रूप में लिख लीजिए, आपको कभी भी पूछा जाएगा ग्राम सभा की मीटिंग्स के बीच में कितना गैप रहना चाहिए, तो 3 महीने से ज़्यादा का नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो ग्राम सभा की जो मीटिंग रहेगी उसको कंडक्ट करने की या टाइमली कंडक्ट हो रही है कि नहीं, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मुखिया जी की, ठीक है। तो मुखिया जी ये देखेंगे कि टाइम टू टाइम मीटिंग होते रहे और जो भी काम है वो काम चलते रहे ग्राम सभा के, ठीक है। और जो भी कोरम होना चाहिए इसमें, उसमें कोरम बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी मीटिंग को, ग्राम सभा की मीटिंग को ऑर्गेनाइज आपने किया है तो मिनिमम नंबर ऑफ आदमी तो होने ही चाहिए। ऐसा नहीं है ना कि मुखिया जी और उप मुखिया रहेंगे और मीटिंग हो गया और भाई जो जो चीज़ था पास करा दिए, ऐसा नहीं होगा। तो एक बाय बीस out of total member present होने चाहिए किसी भी ग्राम सभा की मीटिंग में, क्योंकि वहाँ कोई भी रेजोल्यूशन पास हो सकता है, कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन गांव के लिए लिए जा सकते हैं, तो एटलीस्ट इतने लोग होने ही चाहिए, ठीक है। जैसा कि मैंने कहा कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो रहेगा इसमें वो आपको ग्राम सभा में वो मुखिया रहेगा, और मुखिया जी नहीं है तो उप मुखिया जी को खोजा जाएगा, ठीक है।
चलिए, दसवां पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बिहार एसएससी सीजीएल 2014 में जो हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या था कि विजिलेंस कमेटी जो बनेगी, मैं आपको क्वेश्चन भी आगे दिखाऊंगा, उस कमेटी में कौन-कौन मेंबर होंगे बताइए। तो विजिलेंस कमेटी जो बनेगी उसमें वैसे लोग मेंबर होंगे जो ग्राम पंचायत के सदस्य नहीं होंगे, who are not member of gram panchayat, ठीक है। क्योंकि विजिलेंस में तो वही लोग होने चाहिए ना जो बाहर से आपको, आपके काम को देखेंगे, क्योंकि अगर आप खुद ही उसमें हैं तो आप सही से बता नहीं सकते हैं। इसलिए विजिलेंस कमेटी में ग्राम सभा का कोई मेंबर रहेगा, लेकिन ग्राम सभा के वैसे मेंबर जो ग्राम पंचायत में नहीं हैं वही मेंबर उसमें रहेंगे, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि उसमें कौन नहीं रहेगा, ठीक है। तो उसमें ग्राम पंचायत के मेंबर नहीं रहेंगे विजिलेंस कमेटी में। चलिए ग्राम पंचायत पे बात करते हैं। तो ग्राम पंचायत पे एक ही बात आपको ध्यान में रखनी है, अगर किसी गांव की जनसंख्या सात हजार है तो वहां पे सरकार ग्राम पंचायत की अनुमति देगी, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। पॉपुलेशन इंडिकेटर जो है वहाँ पे सेवन थाउजेंड होना चाहिए कम से कम, ठीक है। इस पे चर्चा हो रही थी कि सेवन थाउजेंड से कम रहने पर भी ग्राम पंचायत का दर्जा मिले, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा कंक्रीट जवाब आया नहीं, ठीक है। इसके अलावा जो ग्राम पंचायत के मेंबर रहेंगे वो मुखिया रहेगा। इसके अलावा जो लोग डायरेक्टली चुन के आएंगे वो भी इसके मेंबर रहेंगे, ठीक है। इसको भी आपको ध्यान में रखना है। और रिजर्वेशन में वही प्रावधान है, आपको जो मैंने पहले भी डिस्कस किया था जब कॉन्स्टिट्यूशन डिस्कस कर रहा था, वहाँ पे भी शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब या बैकवर्ड क्लासेस को भी था प्रावधान। इसके अलावा महिलाओं को, और बिहार में भी महिलाओं को फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन है। और ये कब दिया गया था? ये दो हज़ार छह में ही दे दिया गया था, ठीक है। दो हज़ार छह में bihar Panchayati Raj act आया और उसी समय फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन पंचायतों में महिलाओं को दिया गया, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है, ये बहुत बार आपको इसके बारे में क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ ग्राम पंचायत, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया जब मैं कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा था कि आर्टिकल टू फोर्टी थ्री ई में था, और वहाँ पे और यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं है। जैसा कि मैंने बताया था कि वहाँ छः महीने से कम अगर आपका ग्राम पंचायत का समय है तो वहाँ इलेक्शन का या फिर से कॉन्स्टिट्यूट करने का पंचायत का कोई आवश्यकता नहीं है। छः महीने से ज़्यादा है तो करेंगे। और जो अगर बीच में ग्राम पंचायत डिसॉल्व होती है तो जितने बचे हुए पीरियड उसी पीरियड में वो सर्व करेंगे, ऐसा नहीं है कि उनका कार्यकाल बढ़ जाएगा, ठीक है। जैसा कि मैंने ऑलरेडी इसको डिस्कस किया है, बस वही सेम चीज़ है इसमें, इसमें कोई भी चेंज नहीं है, ठीक है। आपको एकदम ध्यान में रखना है। अब चलिए मुखिया और उप मुखिया के चुनाव पे बात करते हैं। तो मुखिया जी का जो चयन है वह डायरेक्टली ग्राम पंचायत के जो रजिस्टर्ड वोटर होंगे वो डायरेक्टली मुखिया को इलेक्ट करेंगे। इसके अलावा जब ग्राम पंचायत का इलेक्शन समाप्त हो जाएगा तो पहली मीटिंग में एक उप मुखिया का भी चुनाव कर लिया जाएगा। और एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखनी है, अगर किसी भी कारण से मुखिया का पद खाली हो जाता है और जो ड्यूरेशन है पंचायत का छः महीने से ज़्यादा है तो नेक्स्ट मीटिंग में ही एक मुखिया का फिर से चुनाव किया जाएगा। अगर छः महीने से कम है तो कोई भी इलेक्शन नहीं करने की ज़रूरत है मुखिया जी के लिए, ठीक है। पद खाली ही रहेगा क्योंकि छः महीने के बाद एक नया टेन्योर स्टार्ट होगा, इसीलिए इलेक्शन नहीं करना है। इसके अलावा आपको एक बात और ध्यान में रखनी है, जो बिहार से सीजन में क्वेश्चन भी पूछा गया था कि मुखिया जो है उप मुखिया के चुनाव में वोटर होगा या नहीं, तो डेफिनेटली होगा। जब उप मुखिया का चुनाव होगा तो उसमें मुखिया भी वोट करेंगे। वो ऐसा नहीं है कि वो वोट नहीं करेंगे, वो भी वोट करेंगे क्योंकि वो भी चुन के आए हैं, वो कोई मनोनीत मेंबर नहीं है कि उनको वोट करने का अधिकार नहीं होगा, ठीक है। तो वो भी वोटर होंगे। ये Question Bihar SSC CGL में पूछा गया है, तो आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर मान लीजिए दो कैंडिडेट खड़े हुए, दोनों का इक्वल वोट हो गया तो ड्रॉ से रिजल्ट तय किया जाएगा, ठीक है। अगर किसी कारण से मुखिया और उप मुखिया का पद खाली रहता है तो एग्जीक्यूटिव अफसर जो है वो पंचायत समिति की मीटिंग को प्रिसाइड करेगा, लेकिन उसे वोट डालने का अधिकार नहीं होगा। क्यों उसे वोट डालने का अधिकार नहीं होगा? क्योंकि वह पंचायत समिति का मेंबर नहीं है। अब रिजर्वेशन ऑफ सीट्स पर आते हैं। तो आर्टिकल 243 डी में जो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोवाइड किया गया है कि रिजर्वेशन आपको देना है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स पे, जिसमें बिहार में जो रिजर्वेशन दिया गया है मुखिया को वह है आपको शेड्यूल कास्ट में, शेड्यूल ट्राइब में और बैकवर्ड क्लासेस में। और यह जो रिजर्वेशन है ये 50% के लिमिट से ऊपर नहीं होना चाहिए, 50% तक का रिजर्वेशन इनको दिया गया है। उसमें भी बैकवर्ड क्लासेस को यह कोशिश की गई है कि बैकवर्ड क्लासेस का जो रिजर्वेशन है वह 20% से एक्सीड नहीं हो, लेकिन टोटल रिजर्वेशन जो है वो 50% से एक्सीड नहीं होना है, ठीक है। 50% का आपको जो मार्जिन है वो मेंटेन करना है और उसी 50% में आपको S C, S T and backward classes को रखना है और उस 50% में 20% से ज़्यादा बैकवर्ड क्लासेस को नहीं देना है, ठीक है। इस तरह का अरेंजमेंट करना है। और इसके अलावा जो एस टी, एस सी और बैकवर्ड क्लासेस जो वुमेन मेंबर चुन के आएंगी उनका सही ढंग से इलेक्शन कमीशन के सुपरविजन में एक रोटेशन अलॉट करना है सो that कि उनको प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन मिल सके, ठीक है। इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं मुखिया और उप मुखिया का रिजिग्नेशन पर। तो ये दोनों रेजिग्नेशन जो है किनको देंगे, तो मुखिया और उप मुखिया दोनों अपना रेजिग्नेशन देंगे डीपीआरओ को। बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है 66 BPSC में ये पोस्ट था अभी, डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज ऑफिसर, ठीक है, उन्हें अपना रेजिग्नेशन देंगे। लेकिन सात दिन के अंदर में अगर वो अपना वापस ले लेते हैं रेजिग्नेशन को तो वो नल एंड वॉइड हो जाएगा। अगर रेजिग्नेशन देने के सात दिन के अंदर वो फिर से अपना रेजिग्नेशन वापस ले लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, वो कंटिन्यू कर सकते हैं, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको एक और चीज़ बात है, अगर मुखिया का आपको रिमूवल करना है उसके लिए आपको नो कॉन्फिडेंस मोशन लाना होगा, तो उसके लिए भी आपको जो स्पेशल मीटिंग आप बुलाओगे मुखिया को हटाने के लिए तो one fifth of total number of voters आपको चाहिए उस ग्राम पंचायत में उस स्पेशल मीटिंग को कन्वेन करने के लिए, उस मीटिंग को बुलाने के लिए आपको one fifth of total number of voters लगेंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यह मीटिंग जो रहेगी प्रिसाइड करेंगे डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज ऑफिसर। कौन सी मीटिंग की मैं बात कर रहा हूँ, नो कॉन्फिडेंस मोशन, अगर मुखिया के खिलाफ में आप मुखिया को रिमूव करने के लिए ला रहे हैं तो उस मीटिंग में आपको जो प्रेसिडेंट होंगे प्रिसाइड किनके द्वारा किया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज ऑफिसर के द्वारा। और ग्राम पंचायत के जो मेंबर अगर रेजिग्नेशन देंगे तो वो रेजिग्नेशन मुखिया को देंगे, ठीक है। इसके अलावा ग्राम पंचायत की जो मीटिंग रहेगी वो at least once in two month होनी चाहिए, ठीक है। वहीं ग्राम सभा की मीटिंग एटलीस्ट थ्री मंथ्स में होनी चाहिए, जैसा कि हमने डिस्कस किया। तो ये आप नोट कर लीजिए, ग्राम पंचायत की meeting at least once in a two month, दो महीने में कम से कम एक बार तो होनी ही चाहिए, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना होगा, ये इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट Question पूछ सकते हैं। इसके अलावा जो कोरम होगा ग्राम पंचायत के लिए उसमें जो मेंबर होने चाहिए वो half of the total member होने चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपको ग्राम सभा के भी कोरम को मैंने बताया है, क्या था बताइए, उसमें वन ट्वेंटी थे, ठीक है। इसलिए ये सब आप नोट कर लीजिए क्योंकि ये सब डायरेक्टली वन लाइनर में आपको Question पूछे जा सकते हैं बिहार एसएससी सीजीएल में, ठीक है। इसके अलावा अब जो ये फंक्शन ऑफ ग्राम पंचायत है ये आप देख लीजिएगा, क्योंकि पूछा जा सकता है कि इनमें से किसी एक को दे दिया जाएगा और ये पूछा जाएगा ये फंक्शन ग्राम पंचायत के हैं या नहीं, तो ये आपको देखने पड़ेंगे। या इसमें आप एग्रीकल्चर इंक्लूडिंग एग्रीकल्चर एक्सटेंशन ये सब थोड़ा ध्यान में रखिए, क्योंकि agriculture, animal husbandry, dairy poultry ये सबसे Question आपसे पूछे जाते हैं। फिशरीज भी है इसमें, ये भी काम ग्राम पंचायत का हो सकता है। तो ये सब खादी विलेज ये भी ग्राम पंचायत के काम हो सकते हैं, तो ये सब आपको ध्यान में रखने होंगे, ठीक है। तो ये आपको एक बार देखना होगा, ठीक है, क्योंकि ये पूछा जा सकता है, क्योंकि पूछा भी गया है। इवन जो आपको एलेवेंथ शेड्यूल है आर्टिकल 243 जी के हिसाब से, वहाँ से भी किसी भी एक सब्जेक्ट को उठा के पूछा गया है कि ये ग्राम पंचायत के काम में है या नहीं, या ये किसके काम में, स्टेट के काम में है या नहीं।
चलिए अब पंचायत समिति पे बात करते हैं। ग्राम पंचायत के बाद अब पंचायत समिति पे। तो पंचायत समिति में कौन-कौन होंगे? पंचायत समिति में डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर भी होंगे। इसके अलावा अगर उस पंचायत समिति के अंदर में कोई लोकसभा का मेंबर है, राज्यसभा का मेंबर है या स्टेट असेंबली का मेंबर है तो वो भी ऑटोमेटिकली पंचायत समिति का मेंबर बन जाएगा। इसके अलावा वैसे मुखिया जो उस पंचायत समिति के अंदर में आते होंगे वो भी पंचायत समिति के मेंबर बन जाएंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। लेकिन एक बात इंपॉर्टेंट इसमें यह है कि जब राइट टू वोट की बात होगी तो वैसे ही मेंबर जो डायरेक्टली इलेक्टेड हैं उस पंचायत समिति में सिर्फ वही वोट करेंगे, ठीक है, प्रमुख के लिए भी और उप प्रमुख के लिए भी, ठीक है। इसके अलावा कोई वोट नहीं करेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। जब भी प्रमुख और उप प्रमुख का चुनाव होगा तो वोटिंग पावर सिर्फ जो डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर हैं पंचायत समिति के उनके ही पास होगी, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब हम लोग जल्दी जल्दी इंपॉर्टेंट चीज़ों को देख लेते हैं, नहीं तो आपको लगेगा कि कितना लंबा होता जा रहा है। तो ड्यूरेशन जो इसमें है उसमें सेम ही है जैसा कि प्रीवियस था, पाँच साल का रहेगा, उसमें कोई भी चेंज नहीं है, ठीक है। आपको इसको ध्यान में रखना होगा, ड्यूरेशन में कोई चेंज नहीं है। एक जो चेंज है इसमें, जब रिज़ाइन करेगा पंचायत समिति का प्रमुख तो वो किसको रिजाइन करेगा बताइए। यहाँ जैसे कि मैंने लिखा है वो एसडीएम को डायरेक्टली रिजाइन करेगा और उप प्रमुख जो रहेगा वो प्रमुख को रेजिग्नेशन दे सकता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे एसडीएम आ जा रहे हैं लाइमलाइट में, उनको प्रमुख जो है अपना इस्तीफा देंगे और उप प्रमुख जो है वो सीधा प्रमुख को अपना इस्तीफा देंगे, ठीक है। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, मीटिंग ऑफ पंचायत समिति। जैसा कि हर एक मीटिंग इंपॉर्टेंट है, ग्राम सभा की मीटिंग हुई या ग्राम पंचायत की मीटिंग हुई, सबका टेन्योर फिक्स है, तो यहाँ भी पंचायत समिति का भी एक टेन्योर है, at least once in two months, मतलब दो महीने में एक बार तो आपको मीटिंग करनी ही होगी पंचायत समिति की, तो ये भी आप नोट डाउन कर लेना, ठीक है। तो ग्राम पंचायत में भी सेम है, लेकिन ग्राम सभा में आपको तीन मंथ है, ठीक है, थ्री मंथ है ग्राम सभा में। लेकिन पंचायत समिति और ग्राम पंचायत में जो मीटिंग है वो सेम ड्यूरेशन का है, at least once in two month, ठीक है। चलिए ग्राम कचहरी के बारे में कुछ जान लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिहार एसएससी सीजीएल में ग्राम कचहरी को लेकर डायरेक्ट Question है। तो हर एक ग्राम पंचायत में एक ग्राम कचहरी भी होगा जिसमें आपको सरपंच होंगे और पंच होंगे, जो वहाँ पे जो भी जुडिशियल फैसले हैं वो लेंगे। और सरपंच का जो इलेक्शन होगा वो एक तरह से डायरेक्ट इलेक्शन होगा और जो टाइम टू टाइम नोटिफाइड किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा। इसके अलावा स्टेट का जो भी रोल होगा इलेक्शन में वो भी नोटिफाइड किया जाएगा। और इसमें ऐसा रखा जाएगा कि हर पंच जो है वो डायरेक्टली 500 पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करें, सो that कि पूरा ग्राम पंचायत का एरिया प्रॉपरली रिप्रेजेंट हो जाए पंच के हिसाब से, ठीक है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना होगा ग्राम कचहरी, क्योंकि इससे Question हमेशा आता है। इसके अलावा रिजर्वेशन का जो भी प्रावधान है वो सेम ही है।
कोई भी अपील अगर ग्राम कचहरी के डिसीजन का किया जाएगा तो within thirty days of passing order किया जाएगा, और जब उसके लिए पंच बैठेंगे तो total number of panch not less than seven होना चाहिए। ये बिहार एसएससी सीजीएल में एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है कि not less than seven panches बैठेंगे अगर कोई अपील होता है ग्राम कचहरी में तो, ठीक है। तो अब हम लोग क्वेश्चन आंसर पे चलते हैं, सो that वहाँ से हम लोग कुछ और रिलेट कर पाएंगे एक्ट को और जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। चलिए पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। अपील की सुनवाई में ग्राम कचहरी में न्यूनतम पंचों की गणपूर्ति या संख्या कितनी होनी चाहिए? जैसा कि मैं अब मैंने अभी डिस्कस किया, यह सात होनी चाहिए, ठीक है, पाँच नहीं होगी, सात होगी। ग्राम सभा एक या अधिक संख्या में निगरानी समिति का गठन कर सकती है। इस समिति का गठन किनसे किया जा सकता है बताइए? मैंने डिस्कशन में इस क्वेश्चन को डिस्कस भी किया था। वार्ड सदस्यों के द्वारा किया जा सकता है, मुखिया, उप मुखिया तथा वार्ड सदस्यों, कोई व्यक्ति जो ग्राम पंचायत का पद धारक हो, ऐसे व्यक्ति जो ग्राम पंचायत के सदस्य ना हो, तो किसके द्वारा किया जाएगा? वैसे व्यक्ति जो ग्राम पंचायत के सदस्य ना हो, ठीक है, ये सही होगा। ग्राम पंचायत के चुने हुए सदस्य उप मुख मुखिया का चुनाव करते हैं। उप मुखिया के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? मतलब उप मुखिया के चुनाव में कौन सा वक्तव्य या कौन सा जो गिवन स्टेटमेंट है सही नहीं है। उप मुखिया के चुनाव में मुखिया मतदाता होगा, एकदम होगा। निर्वाचन में मतों की बराबरी की स्थिति में विजेता का निर्णय लॉटरी से किया जाएगा, एकदम होगा। राज्य निर्वाचन आयोग के पर्यवेक्षण और एवं नियंत्रण में ग्राम पंचायत अपनी पहली बैठक में उप मुखिया का चुनाव करेगा, एकदम सही। उप मुखिया जो है आपको उप मुखिया के निर्वाचन में मुखिया मतदाता नहीं होगा, तो यह जो है सही नहीं है। डी जो है सही नहीं है। उप मुखिया के चुनाव में मुखिया भी मतदाता होगा, जैसा कि मैंने डिस्कशन में बताया था, और बाकी तीनों वक्तव्य जो हैं वो सही हैं। मुखिया स्वहस्ताक्षरित आवेदन देकर अपने त्यागपत्र, अपने पद का परित्याग कर सकता है। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 के अंतर्गत उसे अपना आवेदन किसे प्रेषित करना होगा बताइए? मुखिया किसको देगा अपना रेजिग्नेशन? मुखिया जो अपना रेजिग्नेशन देगा वो देगा आपको डीपीआरओ को, डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज अफसर को देगा। जैसा कि मैंने डिस्कशन में बताया है ऑलरेडी कि डीपीआरओ को वो अपना रिजिग्नेशन देगा। और प्रमुख किसको देगा बताइए? प्रमुख पंचायत समिति का प्रमुख देगा एसडीएम को। उप प्रमुख किसको देगा? उप प्रमुख देगा प्रमुख को। सरपंच किसको देगा अपना रेजिग्नेशन बताइए? आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। भारतीय संविधान का कौन सा प्रावधान दल बदल नियम से संबंध रखता है बताइए? कौन सा? दसवां अनुसूची, आठवां अनुसूची, अनुच्छेद 105, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है आपको शेड्यूल टेन, शेड्यूल टेन जो है यही आपका सही जवाब होगा, मतलब ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपको सही होगा, ठीक है।
भारतीय संविधान की धारा 198 में धन विधेयक पारित करने की विधि प्रावधानित है। यदि विधान परिषद धन विधेयक को रोक लेता है तथा उसे वापस करने से मना करता है तो कितने दिनों के बाद इस विधेयक को दोनों सदस्यों से पारित मान लिया जाएगा? चौदह दिनों के बाद। क्योंकि मनी बिल पे किसी का कंट्रोल नहीं है सिवाय लेजिस्लेटिव असेंबली के। इवन आपको गवर्नर भी मनी बिल को लौटा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो हमने जो है पंचायती राज से रिलेटेड क्वेश्चंस को देखे हैं, एक दो क्वेश्चन अभी और बचे हुए हैं, इसलिए वीडियो के साथ बने रहिए। क्वेश्चन नंबर 120 देख लेते हैं। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में दो ग्राम सभा की बैठकों के बीच अधिकतम कितनी अवधि निर्धारित है? बताइए कितनी अवधि निर्धारित है। इसको हमने डिस्कस भी किया है, कितनी? तीन महीने। अगर ग्राम पंचायत की बात करेंगे या पंचायत समिति की तो दो मंथ, ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा कोई और पंचायती राज का क्वेश्चन तो नहीं दिख रहा है सामने में, लेकिन सामने कुछ क्वेश्चंस दिख रहे हैं जो बिहार एस सी में पूछे गए हैं, तो उनको हम फटाफट कर लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कौन बायोस्फीयर रिजर्व या सुरक्षित जीवमंडल नहीं है? मन्नार की खाड़ी, ये आपको नहीं है। पोलियो का कारण वायरस। ज्वालामुखी रिंग ऑफ फायर कहाँ पे है? प्रशांत महासागर में। एलिसा टेस्ट किसके लिए होता है? एड्स के लिए होता है। अंगोरा ऊन खरगोश में आपको सबसे अधिक प्याज महाराष्ट्र में। सर्वव्यापक ग्रह था सबसे लेता है ए बी, ठीक है, ए बी जो है आपको सबसे लेता है और ओ सबको दे सकता है। डेसिबल का प्रयोग इसके लिए ध्वनि की तीव्रता। वायुमंडल में ट्रोपोस्फेयर के ऊपर कौन है? स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटो कहाँ है? स्ट्रेटो, स्ट्रेटो स्टेरियो, हाँ। कैल्शियम की आवश्यकता निम्नलिखित में किस निमित्त है? हड्डियों के विकास के लिए। विटामिन जल कौन निम्नलिखित में कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? बताइए कौन सा है? विटामिन सी। विटामिन बी और सी है आपको जल में घुलनशील, और ए डी ई के जो है ये आपको फैट सोल्यूबल है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्राम सभा की बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? पंचायत के मुखिया के द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है। ग्राम पंचायत का सदस्य अपना इस्तीफा किसे देगा? मुखिया को देगा, ठीक है। मुखिया अपना इस्तीफा किसे देंगे बताइए? मुखिया अपना इस्तीफा किसे देंगे? डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज अफसर को, डीपीआरओ को देंगे अपना इस्तीफा। आपको ध्यान में रखना होगा ये बात। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में ग्राम पंचायत के बैठक के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो डी नंबर असत्य है। क्यों? मुखिया को विशेष बैठक बैठक बुलाने का अधिकार नहीं है, क्योंकि मुखिया एक तरह से हेड होता है ग्राम पंचायत का, तो वो विशेष बैठक बुला सकता है। अविश्वास प्रस्ताव द्वारा ग्राम प्रधान को हटाने के लिए ग्राम पंचायत के मतदाताओं की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ये भी आपको करेगा डीपीआरओ, डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज अफसर, ऑप्शन नंबर सी।
चलिए फोर्थ नंबर का जो होगा आपको डीपीआरओ होगा, ठीक है। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में दो ग्राम सभाओं की बैठक के मध्य कितने माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो आपको तीन महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ग्राम पंचायत का केस होगा तब तब आपको दो मंथ। पंचायत समिति की अगर हम बात करेंगे तो भी दो मंथ ही होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे तीन मंथ होगा, ठीक है, ग्राम सभा के केस में। पंचायत समिति के संबंध में कौन सा कथन असत्य है बताइए, कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें जो असत्य होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। सरकार पंचायत समिति के कार्यपालक पदाधिकारी के रूप में किसी भी राजपत्रित अधिकारी की नियुक्ति कर सकता है। इसके लिए विशेष अधिकारी होते हैं, ठीक है, जो इसको देखते हैं, खासकर डीपीआरओ। जिला परिषद के संबंध में कौन सा कथन असत्य है बताइए, कौन सा असत्य है? आप एक एक करके ऑप्शंस को पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि कौन सा असत्य है। जिला परिषद के अध्यक्ष को अविश्वास प्रस्ताव द्वारा नहीं हटाया जा सकता, ऐसा तो नहीं होगा, हटाया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जिला परिषद का अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? जिला दंडाधिकारी मतलब डीएम साहब को देगा। ग्राम न्यायालय के संबंध में कौन कथन सत्य है? आपको ट्रू स्टेटमेंट देखना है इसमें। तो इसमें जब आप पढ़ोगे तो चारों के चारों सही हैं, ठीक है। ग्राम कचहरी ग्राम पंचायत के अंदर में होता है, सरपंच जो होगा ग्राम कचहरी उसके पीटीओ का अध्यक्ष होगा, और जब फर्स्ट मीटिंग होगा ग्राम कचहरी का तो वहाँ से अगले पाँच साल तक जो रहेगा वो टेन्योर रहेगा, ठीक है, ग्राम कचहरी का। सरपंच और उप सरपंच अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? डीपीआरओ को। बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट है, डिस्ट्रिक्ट पंचायती राज अफसर, ठीक है। मुखिया और उप मुखिया भी अपना इस्तीफा इन्हें ही देंगे। ग्राम न्यायालय में अपील की सुनवाई में न्यूनतम पंचों की गणिपूर्ति क्या होनी चाहिए? ये BSSC cgl का Question था, डिस्कस भी हमने किया, सेवन इसका सही जवाब। चलिए इसके साथ ही इस पूरे टॉपिक को समाप्त करते हैं। हमने थ्योरी से लेके question answer Bihar SSC CGL के भी जो प्रीवियस ईयर के Question सब कुछ देखा है हमने। इसलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you, thank you so much.